नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों यह है वीडियो नंबर दो, जीव जगत का वर्गीकरण, ठीक है। तो नीट के लिए उपयोगी प्रश्न उत्तर का सीरीज है ये, और आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, ठीक है दोस्तों। और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर सेट कर दें, ठीक है। इससे ये आपको फ़ायदा होगा कि जब भी मैं इस तरह का वीडियो अपलोड करूँगा तो सबसे पहले आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर 11 है, क्वेश्चन नंबर 10 तक बता दिए हैं। वीडियो नंबर वन का लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो प्रोटिस्टा जगत में आते हैं, तो ऑप्शन ए है दोस्तों विषमपोषी, ऑप्शन बी है रसायन विषमपोषी, ऑप्शन सी है स्वपोषी और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। हिंट में लिखेंगे जगत प्रोटिस्टा में एक कोशिकीय यूकैरियोटिक तथा प्राथमिक जलीय जीव आते हैं, ठीक है। इसमें प्राथमिक जलीय जीव भी आते हैं। इसके कोशिका भित्ति में सेल्यूलोज पाए जाते हैं। उदाहरण डाइनोफ्लैजिलेट, डायटम, शैवाल, स्लाइम मोल्ड, एक्स एक्टी एक्टिनोमाइसीज, प्रोटोजोआ और अमीबा और पैरामीशियम, यानी जो जितना भी एक कोशिकीय जीव है वो इस जगत के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है बारह, ट्रिपेनोसोमा के बारे में क्या सत्य है? ऑप्शन ए क्या ये बहुरूपी है, ऑप्शन बी एक पेशीय एक पोषीय, ऑप्शन सी है विकल्पी परजीवी और ऑप्शन डी है रोगजनक नहीं है। तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जे ये ट्रिपेनोसोमा है ये बहुरूपी होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें यहाँ पर हिंट में लिखना है ट्रिपेनोसोमा बहुरूपी होता है, यह अपने जीवन चक्र में कई रूप में होता है, इसलिए इसे बहुरूपी कहा गया है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अमीबाइसिस या फिर अमातिसार को किससे रोका जा सकता है? ऑप्शन ए है संतुलित आहार खाकर, ऑप्शन बी है यहाँ पर अधिक भोजन खाकर और ऑप्शन सी है उबला हुआ पानी पीकर, ठीक है, और ऑप्शन डी है मच्छरदानी का प्रयोग कर। तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा संतुलित आहार खाकर। चलिए हम लोग इसका हिंट देख लेते हैं। हिंट में लिखना है यहाँ पर आमातिसार या फिर अमीबियासिस, जिसको आमातिसार कहते हैं, ये एंट अमीबा हिस्टोलिटिका द्वारा फैलता है, जो मनुष्य के बड़ी आंत के ऊपरी भाग में रहता है। यह संक्रमित भोजन या जल के कारण होता है। ये जो है अमीबियासिस या फिर आमातिसार, ये संक्रमित भोजन या फिर जल के कारण होता है। इसके द्वारा चतुर्थ केंद्र की सिस्ट मानव के आंत में पहुंच जाता है, जो मेटास्टिक विकास के द्वारा आठ छोटे छोटे अमीबा बनते हैं।
यह ट्रोफोजोइट में बदल जाता है। जो आठ छोटा छोटा अमीबा बन, बना था वो क्या होता है दोस्तों, ट्रोफोजोइट में बदल जाते हैं और यह और ये जो है आंत कोशिका के आरबीसी को खा जाता है। यह हिस्टोलाइसिन नामक एंजाइम स्रावित करता है। यह आंत की म्यूकस को भी क्षतिग्रस्त कर देती है, उसको ये क्या कर देता है, नष्ट कर देता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, प्लाज्मोडियम या फिर मलेरिया परजीवी किस वर्ग में आता है? Option A Sarcodina, option B Cilia, option C है स्पोरोजोआ और ऑप्शन डी है डायनोफाइसी। तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, स्पोरोजोआ। प्लाज्मोडियम स्पोरोजोआ के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, एक अप्रकाश संश्लेषी वायवीय मिट्टी में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जीवाणु है। ऑप्शन ए है राइबोजियम, ऑप्शन बी है क्लोस्ट्रीडियम, ऑप्शन सी है एजेटोबैक्टर, ऑप्शन डी यहाँ पर है क्लेबसिला। तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा एजेटोबैक्टर। अगला प्रश्न है, अवशेषी विषमपोषी पोषण किसके द्वारा प्रदर्शित करता है? ऑप्शन ए शैवाल, ऑप्शन बी कवक, ऑप्शन सी है ब्रायोफाइटा और ऑप्शन डी है टेरिडोफाइटा। सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कवक। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, किसके लाल रक्त कण में प्लाज्मोडियम को खोजा? ठीक है, तो ऑप्शन ए किसने लाल रक्त कण में प्लाज्मोडियम को खोजा, किस वैज्ञानिक ने? ठीक है, तो ऑप्शन ए है रोनाल्ड रॉस, ऑप्शन बी है मेंडल, ऑप्शन सी है लेवरेंस और ऑप्शन डी है स्टेफन्स। ठीक है, तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों। लेवरेंस ने क्या किया कि प्लाज्मोडियम को खोजा, किसमें? तो लाल रक्त कण में। ठीक है, आरबीसी में क्या किया इसने, आरबीसी में प्लाज्मोडियम को खोजा था, किसने? तो लेवरेंस ने खोजा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि मैलिग्नेंट टर्शियन मलेरिया परजीवी का वैज्ञानिक नाम क्या है? मलेरिया जो है इसका वैज्ञानिक नाम हम लोग चलिए जानते हैं। ऑप्शन ए दिया गया है प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम, ऑप्शन बी है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, ऑप्शन सी है प्लाज्मोडियम ओवेल और ऑप्शन डी है प्लाज्मोडियम मलेरी। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम। ठीक है, मैलिग्नेंट टर्शियन मलेरिया का वैज्ञानिक नाम होता है प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, ऐसे जीवों का नाम बताइए जो सूर्य से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष ऊर्जा नहीं लेता है। ऑप्शन ए है रसायन संश्लेषी जीवाणु, ऑप्शन बी है मोल्ड, ऑप्शन डी है रोगजनक जीवाणु और ऑप्शन सी है सहजीवी जीवाणु। सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा रसायन संश्लेषी जीवाणु। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, अफ्रीकन निद्रा बीमारी किसके कारण होती है? ऑप्शन ए दिया गया है सीसी मक्खी द्वारा छोड़े गए प्लाज्मोडियम वाइवेक्स द्वारा, ऑप्शन सी है बड़ी बग द्वारा छोड़ी गई ट्रिपेनोसोमा लिवसी के कारण, और यहाँ पर ऑप्शन सी है ग्लोसिना पाल पालपालिस द्वारा छोड़े गए ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस के कारण। ऑप्शन डी दिया गया है घर की मक्खी द्वारा छोड़े गए एंट अमीबा जिंजीवेलिस के कारण। तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा ग्लोसिना पालपालिस द्वारा छोड़े गए ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस के कारण। तो दोस्तों चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना और कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।